दोस्तों, बाजार में नजर आने वाले अधिकतर फ़लों से आप सभी परिचित होंगे, लेकिन इन रंग-रंगीले फ़लों में से कुछ ऐसे भी हैं, जिनके बारे में शायद ही सभी जानते हों, उन्ही में से एक है, राम फल या तेंदू फल, तेंदू टमाटर के समान आता है, और आकार में गोल होता है, वहीं चौडाई की बात करें, तो इसका व्यास शून्ने दश्मलव पांच से चार इंच तक देखने को मिल सकता है, पका हुआ तेंदू का फल रस्तार और स्वाद में मीठा होता है, जो खाने में खजूर और आलू बुखारे का मिश्र और उप्योग से जुरे कुछ रोचक तथे बता रहे हैं, ताकि इस फल का बहुबी लाब हासिल कर सकें, तेंदू फल विभिन शारीरिक समस्याओं से बचाने के साथ साथ बीमारी की अवस्था में कुछ लक्षनों को कम करने में भी मदद कर सकता है, तो चलिए शुरू कर नमबर वन, दोस्तों, तेंदू फल में अन्य पोशक तत्वों के साथ ही फाइबर भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, फाइबर वजन को नियंतरित रखने और पाचन क्रिया को सुधारने में सहायक और कबज जैसी पेट संबंदी समस्या को दूर रखने में लाबकार माना जाता है, इस कारण ये कहा जा सकता है कि फाइबर का अच्छा स्रोत होने के कारण तेंदू फल भी इन सभी समस्यां से छुटकारा दिलाने में मददगार साबित हो सकता है, नमबर तू, राम फल के अर्क में इंटी इंफलिमेटरी यानि सूजन कम करने वाला प्रभा प्रभाव के कारण ये अर्थराइटिस यानि जोरों में दर्द की समस्या में राहत पहुंचाने में मदद करता है, साथ ही अन्ने समानने सूजन और उसके कारण होने वाले दर्द की समस्या से भी राहत दिलाने में ये सहायक साबित हो सकता है, नमबर त्री, देंदू फल में केरोटिनॉइड और टैनन नाम के दो खास तत्व पाए जाते हैं ये तत्व फ्री रेडिकल्स यानी मुप्तकनों के प्रभाव को दूर कर हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्टरॉल जैसे हर्दे संबंधी जोखिमों को नियंतरित रखने में मदद करते हैं इस कारण ये कह आ जा सकता है कि तेंदुफल का उप्योग हर्दै स्वास्थे के लिए लाभदायक साबित हो सकता है नंबर फोर पॉली फिनोल्स की मौझूदगी के कारण तेंदुफल में एंटी ऑक्सिडेंट यानी ऑक्सिडेटिव तनाफ को कम करने वाले और एंटी डायबिटिक यान बल्ड शुगर को कम करने वाले प्रभाव पाए जाते हैं हाई बलड शुगर की मुख्य वजहों में अक्सिडेटिव स्ट्रेस भी शामिल है इस कारण तेंदुफल के ये दोनों ही प्रभाव स्वाभाविक रूप से हाई बलड शुगर को कम करने में मदद कर सकते हैं इस अमीनो एसिट के साथ साथ फेनोलेक और फ्लेवोनोइट तत्व पाए जाते हैं जो सनियुक्त रूप से इसे बेहतरीन इंटियोक्सिडेंट बनाते हैं ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस के कारण शुगर, गठिया, सूजन और हर्दे रोग जैसी कई समस्याओं के होने की आशनकाय बढ़ जाती हैं इस कारण यह माना जा सकता है कि इन सभी समस्याओं में तेंदू का फल्क काफी हद तक सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सबसक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू